Welcome friends, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon in Hindi में। तो आज की वीडियो में हम Supreme Court के द्वारा दिए गए एक judgement के बारे में बात करेंगे। तो आइए जानते हैं क्या है ये पूरा मामला। इस मामले में सबसे पहले एफआईआर दर्ज हुई, फिर चार्जशीट फाइल हुई IPC सेक्शन 354 और 376 में और 5,6 ऑफ पॉक्सो एक्ट में, यानी कि ये एक क्रिमिनल मामला था। आरोपी ने कोर्ट में डिस्चार्ज की पिटीशन लगाई कि मेरे पर आरोप नहीं बनते और ये आधार लिया कि एफआईआर में कुछ ऐसा नहीं है जो कि 376 के आरोप की पुष्टि करे और लड़की के जो एक के बयान हैं वो एफआईआर के बयान से विपरीत हैं और कोर्ट ने ये याचिका खारिज कर दी। जब आरोपी ने ये याचिका हाईकोर्ट में लगाई, लेकिन हाईकोर्ट के द्वारा भी ये याचिका खारिज कर दी गई। अब आरोपी पहुंचा माननीय Supreme Court में। इसमें आरोपी का तर्क ये था कि एफआईआर में कुछ नहीं है कि 376 का अपराध बनता हो। इस पर अदालत ने कहा कि जो एफआईआर है वो बहुत ही इनिशियल स्टेज होती है, लेकिन जो अभियोजक ने अपने एक के बयान दिए हैं उसमें जो आरोप लगाए हैं वो 376 के समान हैं। इसमें आरोपी का कहना था कि अभियोजक के एफआईआर और एक के बयान अलग-अलग हैं और इसी के आधार पर मुझे डिस्चार्ज किया जाए। ऐसे में Supreme Court ने कहा कि एक सौ चौंसठ CrPC और एफआईआर में डिफरेंस और कंट्राडिक्शन एक बचाव हो सकता है, लेकिन ये अंतर ट्रायल शुरू किए बिना ही डिस्चार्ज का आधार नहीं हो सकता। और माननीय Supreme Court ने भी ये याचिका खारिज कर दी। इस judgement का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां पर जाकर आप इसे डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हैं। तो I hope दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।